नमस्ते, मैं डिंपल शर्मा। आज 27 जून 2019 दिन गुरुवार। आज हम आपसे बात करेंगे कि अगर आपको व्यापार में हानि हो रही है तो ऐसा क्या उपाय करें कि आपकी जो हानि है वो फ़ायदे में बदल जाए। तो जिन व्यापारी को व्यापार चलते चलते ठप हो गया है तथा लाख प्रयत्न करने के बाद भी नहीं चल रहा है तथा जो व्यापारी अपनी शॉप वगैरह किराए से देना चाहते हैं मगर नहीं जा रही है, तो परिणाम स्वरूप जब इस तरीके से चीज़ें होती हैं तो क्या उपाय करेंगे? तो उसके लिए आपको प्रत्येक मंगलवार या फिर शनिवार को 11 पीपल के पत्ते लें, उन्हें आप गंगा जल से अच्छी तरह से धो लें। उसके बाद लाल चंदन से हर पत्ते पर सात बार राम राम लिखे। इसके बाद आप हनुमान जी के मंदिर में इस पूरे पत ग्यारह पत्तों को जिसमें राम राम लिखा है उसे वहाँ पे चढ़ाएँ तथा वहाँ पे प्रसाद बांटें और इस मंत्र का, राम राम मंत्र का जाप करते रहें जितनी बार आप कर सकते हैं। इस उपाय को आपको सात मंगलवार या फिर सात शनिवार लगातार करें। अगर हो सके तो इसे गुप्त रखें तो ज़्यादा बेहतर होगा और अच्छे परिणाम मिलेंगे। ऐसा करने से आप, आपके व्यापार में हो रही हानि से आपको मुक्ति मिलेगी और धन समृद्धि आपके कदम चूमेगी। ये तो था कि व्यापारियों के लिए। अब हम बात करेंगे आपके दैनिक राशिफल की। सबसे पहले हम बात करेंगे मेष राशि वालों की। देखें मेष राशि वालों के लिए क्या है आज। मेष राशि वाले कार्य क्षेत्र में आपको बहुत सफलता हासिल मिलेगी। यहाँ तक कि स्त्री वर्ग से आपको धन लाभ होने की संभावनाएँ बनी हुई हैं। लेकिन वहीं अगर हम देखें तो आपके पारिवारिक स्थितियों में दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ सकता है, आप बैलेंस नहीं रख पाएंगे। और हम बात करें आपके फ्रेंड सर्कल की तो शाम को उनके साथ बहुत अच्छी शाम बीतने वाली है आपकी। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य साथ देगा 75%। अब हम बात करेंगे वृषभ राशि वालों की। देखिए वृषभ राशि वालों के लिए आज क्या है। वृषभ राशि वाले आज मेहनत का दिन है। जितनी ज़्यादा मेहनत करेंगे उतनी ज़्यादा सफलता आपको मिलेगी। बैलेंस रखना आपको बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप कहीं ना कहीं देखें तो बैलेंस नहीं रख पा रहे हैं घर और अपने कार्यस्थल के बीच में, उसकी वजह से आपको स्ट्रेस लेवल बढ़ सकता है। शाम होते होते आपकी मेहनत रंग लाएगी और कार्य में सफलता ज़रूर मिलेगी। शुभ रंग आपके लिए क्रीम, भाग्य साथ देगा 65%। मिथुन राशि वाले देखें आज आपके लिए क्या है।
मिथुन राशि वाले सोच विचार में डूबे हुए हैं कि क्या करें क्या ना करें, डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, तो बेटर है कि थोड़ा आज समय टाल दें तो अच्छा रहेगा। लेकिन दोपहर तक, अगर दोपहर तक टल गया समय तो आप देखेंगे कि आफ्टरनून में आपका जो भी डिसीजन निकल के आएगा वो आपके बेनिफिट के लिए होगा। शाम होते होते चीज़ें सेटल भी हो जाएंगी, पारिवारिक स्थितियां बहुत बेहतर नज़र आ रही हैं, यहाँ तक कि सामाजिक क्षेत्र में ख्याति बढ़ती हुई नज़र आ रही है। शुभ रंग आपके लिए वाइट, भाग्य साथ देगा 65%। अब हम बात करेंगे कर्क राशि वालों की। देखें कर्क राशि वालों के लिए आज क्या है। कर्क राशि वाले कार्य क्षेत्र में सफलता है, प्रमोशंस नज़र आ रहे हैं, नए वेंचर्स आ रहे हैं। आज आप अपने व्यापारिक स्थितियों से बहुत सेटिस्फाइड रहने वाले हैं। लेकिन दूसरी तरफ परिवार में थोड़ा सा परेशानी का माहौल रहेगा, कलह का माहौल रहेगा, तो आप इन सब चीज़ों से दूर रहें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। शाम होते होते कोई नया वेंचर मिल सकता है, सामाजिक क्षेत्र में भी थोड़े उतार चढ़ाव हो सकते हैं, तो थोड़ा शांति बनाए रखिए। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य साथ देगा 55%। अब हम बात करेंगे सिंह राशि वालों की। देखें सिंह राशि वालों के लिए आज क्या है। सिंह राशि वाले मिसअंडरस्टैंडिंग ना होने दें, नहीं तो नुकसान हो सकता है। अपने कलीग्स के बीच में या फिर अपने अधिकारियों से जो भी बात है खुल के करेंगे तो अच्छा रहेगा। पारिवारिक स्थितियां अच्छी नज़र आ रही हैं, लेकिन सेहत डगमगा सकती है, उस चीज़ का खास ख्याल रखिए। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य साथ देगा 75%। अब हम बात करेंगे कन्या राशि वालों की। देखिए कन्या राशि वालों के लिए आज क्या है। कन्या राशि वाले आज व्यापारिक यात्राएं आपकी बहुत सुखद होने वाली है। यहाँ तक कि बच्चों संबंधी समस्या भी सॉल्व होती नजर आ रही। अगर उन्हें आप अब्रॉड भेजना चाहते हैं तो बिल्कुल सही समय है और उसमें आपको सफलता भी मिलेगी। और हम बात करें सामाजिक क्षेत्र में तो सामाजिक क्षेत्र में भी ख्याति बढ़ती हुई नज़र आ रही है, सेहत बहुत अच्छी रहने वाली है। शुभ रंग आपके लिए ब्राउन, भाग्य साथ देगा 75%। अब हम बात करेंगे तुला राशि वालों की। देखिए तुला राशि वालों के लिए आज क्या है। तुला राशि वाले आज का दिन आपका बेहद सुखद होने वाला है, आपकी इच्छाएं पूर्ण होने वाली है। अगर कहीं प्रपोज करना चाहते हैं तो आज का दिन बहुत शुभ व्यतीत होगा और गुड न्यूज़ भी मिलेगी। शुभ रंग आपके लिए ऑरेंज, भाग्य साथ देगा 85%। अब हम बात करेंगे वृश्चिक राशि वालों की। देखिए वृश्चिक राशि वालों के लिए आज क्या है। वृश्चिक राशि वाली कोई पुरानी बीमारी आपकी उभर के आ सकती है, तो टैबलेट्स वगैरह आपकी जो भी मेडिसिन है टाइमली लें तो आपके लिए बेहतर होगा। आज अपने आप को बहुत अकेला महसूस करेंगे। आप लोगों से उम्मीदें बहुत ज़्यादा रखते हैं, तो उम्मीदें कम करेंगे तो दर्द भी कम होगा। शुभ रंग आपके लिए क्रीम, भाग्य साथ देगा 65%। धनु राशि वाले देखें आपके लिए आज क्या है।
धनु राशि वाले कार्य क्षेत्र में हानि की संभावनाएँ बन रही है, किसी को भी पैसा उधार ना दे तो आपके लिए अच्छा है। लेकिन व्यापारिक के साथ साथ अगर हम बात करें पारिवारिक स्थितियों की तो वो बहुत बेहतर नज़र आ रही है। आपकी, आपका मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी, आपकी बातों को बिल्कुल गौर किया जाएगा और आपको रिस्पेक्ट मिलेगी। शुभ रंग आपके लिए ग्रीन, भाग्य साथ देगा 65 परसेंट। मकर राशि वाले, आपका भाग्य आज क्या बोल रहा है? मकर राशि वाले कार्य क्षेत्र में किसी से भी ना उलझें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। पारिवारिक स्थितियाँ बहुत सुंदर नज़र आ रही है, कोई नया मेंबर ऐड ऑन होने वाला है, लेकिन बुज़ुर्गों की, आपके घर में जो भी बड़े बुज़ुर्ग हैं उनकी सेहत का खास ख्याल रखिए। डिसीजन मेकिंग पावर थोड़ा सा डिसीजन मेकिंग पावर आपका थोड़ा सा कमज़ोर हो सकता है, उस चीज़ का खास ख्याल रखिए। अपने इंट्यूशन के साथ जाएंगे तो सफल रहेंगे। शुभ रंग आपके लिए ब्राउन, भाग्य साथ देगा 55 परसेंट। अब हम बात करेंगे कुंभ राशि की। देखिए कुंभ राशि वालों के लिए क्या है। कुंभ राशि वाले कार्य क्षेत्र में कुछ ज़्यादा ही प्रैक्टिकल हो रहे हैं आप, उम्मीदें बहुत ज़्यादा, कम समय में बहुत चीज़ें करना चाहते हैं, जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। परिवार की हम बात करें तो परिवार की तरफ भी आपका नज़रिया बहुत हार्श टाइप का रहेगा, तो उस चीज़ को थोड़ा सा बैलेंस रखिए। आखिरी में शाम होते होते कोई चीज़ें कंप्लीट होने वाली है आपकी। आप देखेंगे कि दिन भर में जो भी उतार चढ़ाव था वो बिल्कुल बैलेंस्ड हो चुका है। शुभ रंग आपके लिए बेज, भाग्य साथ देगा 65 परसेंट। मीन राशि वाले देखें आपके लिए आज क्या बोल रहे हैं कार्ड्स। मीन राशि वाले बैलेंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं, नहीं हो पा रहा है, कंफ्यूज्ड हो रहे हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है। मेहनत बहुत ज़्यादा लग रही है, प्रॉफिट उतना आ नहीं रहा है। तो कोशिश यही करिए कि अपनी जो वाणी है उस पर कंट्रोल रखिए। कई बार क्या होता है, हमारी बोली ही हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है, तो उस चीज़ का खास ख्याल रखिए। शाम को दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ बहुत अच्छा समय व्यतीत होगा। शुभ रंग आपके लिए लाइट ग्रीन, भाग्य साथ देगा 55 परसेंट। ये तो थे आपके दैनिक राशिफल। आज की सलाह, जिन लोगों के जीवन में बहुत उतार चढ़ाव लगा रहता है, जो प्रमोशन चाहते हैं मगर प्रमोशन हो नहीं रहा है, मेहनत बहुत करते हैं, तो उसके लोगों के लिए ये खास उपाय। आप किसी भी धर्म से है, इससे कोई रिलेशन नहीं है। आप या तो गुरुद्वारे जाएं, मंदिर जाएं, मस्जिद जाएं, जहाँ कहीं पे भी जाते हैं तो जब भी आप सीढ़ी चढ़ते हैं तो कोशिश यही करिए हर गुरुवार के दिन या तो सुबह अर्ली मॉर्निंग या फिर शाम को सीढ़ी में पोछा लगाइए। पोछा लगाते नीचे से ऊपर जाइए। आप देखेंगे कि अगर आप ये रेगुलर करते हैं तो बहुत जल्द ही आपका प्रमोशन भी होगा, आपकी ख्याति भी बढ़ेगी और आपको काफ़ी मान सम्मान मिलेगा। खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए। कल फिर इसी समय मुलाकात होगी। नमस्ते।